हेलो माय ब्यूटीज़, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my YouTube channel. मैं हूं Attra shahryar और आज के लेक्चर में भी हम बात करने जा रहे हैं smoky eye makeup look के बारे में। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने black smoky eye look create की थी और आज के लेक्चर में हम थोड़ी सी colourful eye makeup look create कर रहे हैं जो कि ब्लैक के साथ स्मज होकर स्मोकी इफेक्ट देगी। तो किस तरह से लुक क्रिएट करनी है, बहुत आसान है। पार्टी makeup में आप ये टीनेजर गर्ल्स को कर सकते हो। तो चलें स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो। सबसे पहले आईब्रोज़ की फिलिंग करनी है, ठीक है। आईब्रोज़ की फिलिंग की, की डिटेल वीडियो जो है वो मैंने ऑलरेडी एज अ लेक्चर आपके साथ शेयर की हुई है। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो जाकर देख लें, और क्योंकि हर प्रीवियस लेक्चर नेक्स्ट आने वाले लेक्चर से कनेक्टेड होता है, ठीक है। तो अगर आपको पिछला समझ नहीं आएगा तो अगला भी समझ नहीं आएगा। वैसे यहाँ पे मैं बहुत ही मिनिमल सी फिलिंग कर रही हूँ और जस्ट जो मेरी मॉडल के आईब्रोज़ के हेयर्स हैं उनकी डायरेक्शन में ही मैं कलर अप्लाई कर रही हूँ, कोई शेप नहीं दे रही हूँ, क्योंकि ये makeup लुक मैं टीनेजर गर्ल्स के लिए जो है वो क्रिएट कर रही हूँ। एज अ क्लाइंट आपके पास अगर कोई टीनेजर गर्ल आती है तो आप उसके ऊपर ये makeup लुक क्रिएट कर सकते हो और जो कि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगी कि आप उनके ड्रेस के अकॉर्डिंग कलर जो है यूज़ कर सकते हो, ठीक है। फिर उसके बाद स्पूली की हेल्प से मैंने ब्लेंडिंग कर ली और ओपरा की आई बेस यूज़ कर रही हूँ मैं। अगर आपके पास कोई भी आई बेस अवेलेबल नहीं है तो आप कोई भी कंसीलर यूज़ कर सकते हो, कोई भी थिक फाउंडेशन यूज़ कर सकते हो जो कि एज आ आई बेस आपके आइज़ के ऊपर जो है वो वर्क करेगी, ठीक है। आपने आइज़ पर कभी भी प्राइमर नहीं लगाना, मेक श्योर आपने ये बात हमेशा जहन में रखनी है, क्योंकि हम लोगों ने प्राइमर जस्ट उन एरियाज़ पे लगाना होता है जहाँ पे हमारे पोर्स होते हैं, ठीक है। फेस पे जहाँ पोर्स होते हैं वहाँ पे हम लोगों ने प्राइमर अप्लाई करना होता है। मैं कुछ दिन पहले जो है वो एक यूट्यूबर की वीडियो देख रही थी जो कि आई makeup ही सिखा रही थी और आइज़ पे खूब भर भर के प्राइमर लगा रही थी और लोगों को लेक्चर दे रही थी कि आपने आंखों पे ऐसे प्राइमर लगाना है, ये वो, आपने हमेशा इस बात का ख्याल रखना है भाई आपने आइज़ पे प्राइमर नहीं लगाना। अच्छा, ये आई बेस जो है बहुत अच्छी है आ, लेकिन ये बहुत ज़्यादा जल्दी ड्राई हो जाती है, ठीक है। तो आपने जब ये आई बेस अप्लाई करनी है तो अपने क्लाइंट को कहना है कि वो अपनी आइज़ एक तो क्लोज़ रखें, दूसरी बात यह है कि आप जो है इसको जल्दी जल्दी ब्लेंड करेंगे क्योंकि आगे आ रही हैं जी गर्मियाँ, गर्मियों में पंखे लगे हुए होते हैं जिसकी वजह से आई बेस बहुत जल्दी ड्राई हो जाएगी और आपको ब्लेंड करने का टाइम नहीं मिलेगा। नेक्स्ट जी आपने कोई भी आई शेडो पैलेट ले लेना है, उसमें से ट्रांजिशन शेड लेंगे। इस तरह के ब्राउन शेड्स हर आई शेडो पैलेट में अवेलेबल होते हैं। मैं थोड़ा सा जो पीच पिंक सा ब्राउन शेड है ये लूँगी क्योंकि मैं ए, मेरी जो मॉडल बैठी हुई थी इनके कपड़ों का जो कलर है, ड्रेस जो इन्होंने पहना हुआ था वो इस कलर का था, बहुत ही प्यारा सा कलर था, तो मैंने सोचा इसी कलर को चूज़ करके आई makeup स्टार्ट कर लेते हैं। अच्छा, बहुत सारी गर्ल्स मुझे कहती हैं आप ही हम जब कलर अप्लाई करते हैं तो हमारा कलर जो है वो ब्रश की हेल्प से, से हम उठा तो लेते हैं लेकिन वहाँ पे लगता नहीं है। तो भाई आपने पहले कलर को स्टैम्प करना होता है, ठीक है। स्टैम्प जिस तरह से हम लोग स्टैम्प लगाते हैं ना, इस तरह से स्टैम्पिंग करके आपने कलर को पहले ट्रांसफ़र करना है, देन ब्लेंड करना है। ब्लेंडिंग के लिए आपने हमेशा जो है वो या तो सर्कुलर मोशन में ब्लेंडिंग करनी है या बैक एंड फोर्थ मूवमेंट में आपने ब्लेंडिंग करनी है। अगर आपने कलर को आगे से पीछे की तरफ फैलाना है तो आपने बैक एंड फोर्थ मूवमेंट में ब्लेंडिंग कर लेनी है, और अगर आपने कलर को ऊपर की जानिब या नीचे की जानिब स्प्रेड करना है तो आपने जो है वो सर्कुलर मोशन में ब्लेंडिंग करनी है। नेक्स्ट अगेन मैंने थोड़ा सा कलर <clears throat> जो है वो पिक किया है, उसको मैं बिल्ड कर रही हूँ और मैंने स्टैम्पिंग करके पहले कलर को बिल्ड किया, देन मैं उसकी ब्लेंडिंग कर रही हूँ। ब्लेंडिंग आपने बहुत अच्छे से करनी है। आप देख रहे हो कि मेरा कलर एक जगह पे चिपका हुआ नज़र नहीं आ रहा, बल्कि बिखरा हुआ नज़र आ रहा है, ठीक है। जितना आपका कलर ब्लेंडेड होगा उतना आपका आई makeup जो है वो खूबसूरत लगेगा। चाहे फेस makeup हो, चाहे लिपस्टिक हो, चाहे कुछ भी हो, आपने हर एक चीज़ को, हाइलाइटर है, ब्लश है, कुछ भी आप अप्लाई कर रहे हो ना, तो आपने उसको अच्छी तरह से ब्लेंड करना है। अगर आप ब्लेंड नहीं करोगे तो बहुत ही हार्श लुक देगा, बिल्कुल professional लुक नहीं आएगी, ठीक है। तो जब आप makeup सीख रहे हो तो आपने सबसे ज़्यादा टाइम जो है वो ब्लेंडिंग पर देना है कि किस तरह से आप कलर्स को ब्लेंड कर सकते हो। अच्छा, कलर को ब्लेंड किस तरह करना है, कलर को मिक्स किस तरह से करना है, इसके ऊपर भी एक लेक्चर मैंने जो है वो आपके साथ शेयर किया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा और वो लेक्चर भी देख सकते हो, आपको बहुत हेल्प मिलेगी वहाँ से। नेक्स्ट ही आपने ले लेनी है टेप। इस वक्त मेरे पास यही टेप अवेलेबल थी, दैट्स वाई मैंने यही लगा ली। और आपको चाहिए जी लाइनर। आप आप जो है वो एक्वा लाइनर भी यूज़ कर सकते हो और इसके अलावा आप जो है वो एक्वा लाइनर के अलावा जेल लाइनर भी यूज़ कर सकते हो। मैं जो है वो परफेक्ट फेस का एक्वा लाइनर यूज़ कर रही हूँ, बिल्कुल लैश लाइन के साथ अप्लाई किया है और बिल्कुल भी मैंने नीट नहीं अप्लाई किया, जैसा भी आपसे लगता है लगा लें, क्योंकि इसको हमने smudge ही करना है। नेक्स्ट ये एक पेंसिल ब्रश लिया है, उस पर मैंने वही शेड लिया है जो कि मैंने अपने क्रीज एरिया में अप्लाई किया था, ठीक है। अगर आप ऑरेंज कलर पहले अप्लाई कर चुके हो तो आपने ऑरेंज कलर लेना है, अगर ब्लू अप्लाई कर चुके हो तो ब्लू लेना है, ग्रीन अप्लाई कर चुके हो तो ग्रीन ग्रीन लेना है, ठीक है। और फिर आपने लाइनर को अच्छी तरह से smudge करते जाना है, ठीक है। यहाँ पे मैं बहुत ही आराम आराम से स्मजिंग कर रही हूँ, लेकिन यहाँ पे वीडियो थोड़ी सी फास्ट की है मैंने ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो जाए। तो आपने ये नहीं समझना कि मैं इतने ज़्यादा हार्श स्ट्रोक्स ले रही हूँ, नहीं, बिल्कुल आहिस्ता आहिस्ता से, ताकि आपकी जो क्लाइंट है वो डिस्टर्ब भी ना हो, ठीक है। आपने अच्छी तरह से कलर को ब्लेंड कर देना है। नेक्स्ट मैंने वही ब्रश लिया है जिस पे ऑलरेडी कलर लगा हुआ था, पीच सा कलर, उसको मैंने इसके ऊपर अच्छी तरह से ब्लेंड किया है, ठीक है। आपने smudge eyeliner टाइप की लुक क्रिएट करनी है और इसको बिल्कुल मिक्स कर देना है अपने ट्रांजिशन शेड के साथ, ठीक है। आप देख सकते हो कि स्मोक आउट होता हुआ आपको कलर दिख रहा होगा, ब्लैक से पिंक की तरफ जाता हुआ, ठीक है। तो आपने ऐसी ही लुक क्रिएट करनी है। अब आपका होमवर्क यह है कि आपने किसी भी कलर की जो है स्मोकी आई लुक ब्लैक के साथ मिक्स करके क्रिएट करनी है और मुझे फिर आपने इंस्टाग्राम पे टैग करना है, डीएम करना है। नेक्स्ट ये हाइलाइटर अप्लाई कर रही हूँ ब्राउ बोन एरिया को हाईलाइट करने के लिए। गोल्डन सिल्वर सा हाइलाइटर है, हर एक के पास मौजूद होता है। अगर आप चाहो तो ओनली गोल्डन भी यूज़ कर सकते हो, ओनली सिल्वर भी यूज़ कर सकते हो। मेरे पास मिक्स कलर है, बहुत प्यारा है, मैं इसको यही अप्लाई करती हूँ। नेक्स्ट ही हमने टेप रिमूव कर दी है, डार्क सर्कल को रिमूव करेंगे और फिर उसके बाद फाउंडेशन लगा ली। अच्छा, एक और चीज़ मैं यहाँ पे बताऊँ, आप देखो आइज़ के आपको इनर कॉर्नर से नोज़ की तरफ कलर बहुत ज़्यादा बिखरा हुआ नज़र आ रहा होगा। अच्छा, ये मैंने आपको बताना था कि अगर आपके साथ ऐसा हो जाए तो आपने वही कलर जिससे आपने कंसीलर अप्लाई किया था उससे आपने टैपिंग मोशन में यहाँ पे अच्छी तरह से स्टैम्पिंग करनी है, जिसकी वजह से आपका जो ये कलर है जो बहुत ज़्यादा बाहर निकल आया था आईज से नोज़ की तरफ, वो अच्छी तरह से रिमूव हो जाएगा, ठीक है। डिफरेंस अभी आपको मैं दिखाऊंगी, आप देख के हैरान हो जाओगे। जस्ट वही मैंने ब्रश लिया है, कोई उसके ऊपर मैंने एक्स्ट्रा प्रोडक्ट नहीं लिया जिससे मैंने कंसीलर अप्लाई किया था आइज़ के नीचे, या आपने फाउंडेशन जिससे अप्लाई किया हो आप वो यूज़ कर सकते हो। आप देखो कितना नीट हो गया, पहले ऐसे था और अब जो है वो इस तरह का हो गया, ठीक है। कलर में काफ़ी ज़्यादा आपको चेंज नज़र आ रहा होगा। नेक्स्ट जी आइज़ के नीचे अब मैंने वही ब्रश लिया है, उसके ऊपर ऑलरेडी आईलाइनर लगा हुआ है तो वो मैं अप्लाई कर लूँगी। अगर आप एक्स्ट्रा प्रोडक्ट लेना चाहते हो और आपको ज़्यादा जो है वो ब्लैक आइज़ पसंद है तो आप ज़्यादा कलर भी अप्लाई कर सकते हो। और उसको उस पिंक कलर के साथ जो बुलेट ब्रश था उसके साथ मैंने अच्छी तरह से smudge कर दिया, ठीक है। smudge करने के बाद आइज़ के अंदर आप ब्लैक काजल भी लगा सकते हो, वाइट पेंसिल भी लगा सकते हो, न्यूड पेंसिल भी लगा सकते हो, जो आपको पसंद हो आप वो लगा सकते हो। खैर मैं यहाँ पे लगाना भूल गई थी। <laughs> अच्छा, अब यहाँ पे टाइम हो जाता है जी हमारे क्वेश्चन का। तो क्वेश्चन ये है कि जब हम black smoky eye look create करते हैं तो जस्ट आई बॉल के ऊपर ही हम कलर क्यों लगाते हैं, इनर कॉर्नर आउटर कॉर्नर की तरफ क्यों नहीं लगाते, ठीक है। इसका आंसर मेरे जो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने मेरे पिछले लेक्चर्स देखे हैं वो मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताएंगे। अच्छा, अब मैं हाईलाइटर लगा रही हूँ, वही हाईलाइटर जो ब्राउन एरिया पे लगाया था वही मैंने लगाया है जी अपने इनर कॉर्नर पर, आइज़ के ऊपर भी और आइज़ के नीचे भी। अच्छा, इनकी आइज़ के नीचे जो है वो लाइंस काफ़ी ज़्यादा हैं, तो मेक श्योर आप हमेशा इस चीज़ का ख्याल रखें, अपने क्लाइंट को इस बात से का, का बताएं कि कभी भी makeup से आपकी फ़ाइन लाइंस या आपकी जो झुर्रियाँ हैं, ठीक है, चेहरे पे जहाँ जहाँ, वो कभी ख़त्म नहीं हो सकती हैं। जो लोग ये कहते हैं ना कि makeup से हमारी झुर्रियाँ ख़त्म कर दें, हमारी फ़ाइन लाइंस ख़त्म कर सकते हैं, कर दें, तो ये पॉसिबल नहीं है। आप कलर करेक्शन करके आप फ्लॉज को छुपा सकते हो, लेकिन झुर्रियाँ फ़ाइन लाइंस नहीं छुपाई जा सकती हैं। नेक्स्ट जी अब यहाँ पे बारी आती है जी मस्कारा की और फिर उसके बाद लैशेज़ की। तो लैशेज़ आपने यूँ पकड़नी है, उन पर ग्लू लगानी है और आइज़ के बिल्कुल बीच में रख देनी है अपने क्लाइंट की, ठीक है। और फिर उसके बाद आपने एंड कॉर्नर से जो है अच्छी तरह से स्टिक कर देनी है और फिर इनर कॉर्नर से स्टिक कर देनी है। इस दौरान आपने अपने क्लाइंट को कहना है कि उन्होंने आइज़ बिल्कुल भी ओपन नहीं करनी, क्योंकि ओपन करने से मोस्टली अगर लोगों ने ज़्यादा लैश ग्लू लगाई हो ना तो वो जो लैश ग्लू होती है वो आइज़ के अंदर चल जाती है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा इरिटेशन होती है। अच्छा, यहाँ पे हमारी आई लुक हो गई है कंप्लीट। तो आपको कैसी लगी आई लुक आपने मुझे बताना है कमेंट सेक्शन में, और इंशाल्लाह आप जल्दी जल्दी लेक्चर्स आएंगे। पिछले दिनों कुछ मैं परेशान थी, मेरा चैनल हैक हो गया था, that's why videos जल्दी जल्दी नहीं आ सकी। बट अब मेरी कोशिश है कि जल्दी जल्दी आपके लिए videos क्रिएट करूं ताकि कोर्स हमारा जो है वो ख़त्म हो और उसके बाद इंशाल्लाह हेयर स्टाइलिंग का कोर्स हम स्टार्ट करेंगे। दूसरी आइज़ पे भी मैंने फिर हल्का हल्का जल्दी जल्दी करके makeup कर दिया था, क्योंकि एक आंख पे हुआ पर makeup बहुत ज़्यादा अजीब लग रहा होता है। अच्छा, तो आपने मुझे <clears throat> comment section में बताना है कि आपको वीडियो कैसी लगी। चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दें। मुझे टिकटॉक पे, इंस्टाग्राम पे, स्नैक ऐप पे फॉलो करना नहीं भूलिए। अपना ढेर सारा ख्याल रखिए, अपनी प्यारी प्यारी दुआओं में अपने मुझे याद रखना है हमेशा। अल्लाह हाफिज़।